इस वक्त की बड़ी कवर आ रही है सीमा हैदर मामले से जुड़ी हुई सीमा हैदर से यूपी एटियस की पूश्टाच खत्म हो चुकी है पूश्टाच में किसी भी तरह जाजू सी एंगल सामने अब तक नहीं आया है यूपी एटियस जल दी अब यूपी सरकार को अपनी पूरी रिपोर्ट सौपी जाएगी पाकस्तान डिपोर्ट नहीं किया जाएगा सीमा को ये बड़ी खबर है मापको बता दे ये पूरी जाच की जो रिपोर्ट है वो अब सरकार को सौपी जाएगी जाट एजन्सियों की तरफ से जो रिपोर्ट तयार की गए हो उसे सरकार को सौपा जाएगा और जानकारी ये भी है कि फिलहाल सीमा को पाकिस्तान डिपोर्ट नहीं किया जाएगा और आज भारती विदेश मंतराले ने सीमा हैदर को लेकर अपनी प्रतिक्रिया भी जाहिर की है नियूज 18 के सवाल पर विदेश मंतराले के प्रवक्ता ने सीमा हैदर को लेकर क्या कहा है वो आपको सुनवाते है जानकारी है मारे पास और अदालत में पेशी हुई थी और उसके बाद उनको जमानत दे दी गई वा बेल पे हैं बाहर और मामले की जानकारी है और आगे की जानकारी उपलब होने पर हम आपको बताएंगे सीमा की गुत्थी को सुलजाने के लिए ATS की टीम लगातार उन सवालों का जवाब ढून रही है जो सीमा है दरने पिछले काई दिनों में बार बार दोराए है पाकिस्तान से लेकर नेपाल तक के सीमा की कनेक्शन को सुझाने की कोशशे हो रही है हिंदुस्तान की सरहत में भुषने से पहले सीमा हैदर ने दो और सरहतों को बार किया था पहली दुबाई और दूसरी नेपार दाबा था कि सीमा और सचिन नेपाल के एक होटल में ठहरे थे वहीं शादी की और वहीं बैटकर ग्रेटर नोईड़ा तक का सफर तय करने का प्लान तयार किया जाच में ये तस्दीक तो हो गई है कि सचिन और सीमा नेपाल आये थे और होटल में रुके थे लेकिन दोनों के आने का वक्त अलग-अलग था नेपाल के इस होटल में पहले सचिन आकर कमरा लेता है फिर दूसरे दिन सीमा हैदर आती है जब होटल मेनेजर रिष्टा पूछता है तो सचिन सीमा को अपनी पतनी बता देता है और उसे रहने की पमिशन मिल जाती है सीमा जब नेपाल आई थी तो वो अकेली थी जबकि भारत वो अपने चार बच्चों के साथ आई ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है कि आखिर साथ देनों तक सीमा के बच्चे कहां थे अगर नेपाल आये थे तो किसके पास रुके थे दावा है कि सचिन में होटल में अपना नाम भी गलत बताया था भारतियों से नेपाल में ज़्यादा जानकारे नहीं जुटाई जाती है इसका सीमा और सचिन दोनों ने फायदा उठाया सीमा सचिन काटपांडू के जिस होटल में रोके थे वहां के मालिक गणेश का दावा है कि सचिन और सीमा का व्योहार होटल में बहुत अच्छा था किसी से ज़्यादा बात चीत नहीं सिर्फ रात के वक्त ही वो ज़्यादा दर बाहर निकलते थे बाकी दिन भर रूम में ही रहते थे यानि सीमा अपने राज को सचिन तक ही रखना चाहती थी वो नहीं चाहती थी कि किसी को भी उसके पाकिस्तानी होने पर शक्खो इसी लिए वो रात के अंधेरे में सचिन के साथ बाहर घूमने के लिए निकलती और फिर वापिस रूम में लौट आती मामले में डीजी प्र इसके लिए पहले से कानून तय है उस हिसाब से कारवाई कानून अपना कारवारत में दाखिल हुई है क्या नाका मी लगती है सुरच्छा ना ने ऐसा नहीं है जो अगर हमारा बॉर्डर कोरस है और उसके लिए कोई पासपोर्ट के आफशक्ता नहीं है तिस तरह की इस वक्त ETS के सेफ हाouse में है सीमा और सचिन के अलाबा सचिन के पिता नितरफार और सीमा के दो बच्चों से भी सवाल जबब किये गये हैं पूश्ताच के दौरान सीमा ने जासूच होने की बाद से साफ इंकार किया और सचिन से मुहबद के चलते ही भारत आने की बाते द आपको दिखाते हैं कि आखिर किस तरह से वहाँ पर इसके बारे में रियक्शन मिला ग्राउंड रिपोर्ट न्यूजेट इन इंडिया पर देखे शक्ति पीट स्री ग्रहश्वरी मंदिर है जो पशुपतिनात मंदिर के दूसरा हिस्सा है और इसी जगर पर बता जाता कि यहां पर शादी होती है तो इस पूरे सिक्वेंस में काफी कुछ है को कि नॉर्डा पुलिस जब जाच कर रही थी तो यह बता जा रहा था कि नेपाल के पशुपतिनात मंदिर में भी वो जाएंगे कि क्योंकि ATS की टीम यहां पर रवाना होगी यह कहा गया है लेकिन अभी तक हमाहे जानकारी मिली है कि ATS की टीम नहीं पहुंची है और वो यहां पर उस जानकारी को लेना चाहती है जिसका दावा इन दोनों ने क्या था दोनों ने कहा था कि प्यार के खातिatte यहां पर क्या वाकई में इन दोनों की शादी हुई थी या नहीं यह देखना होगा क्योंकि हम इसको दिखाने के लिए आपको अंदर की तस्मूरा भी लेकर जाएंगे क्योंकि यह ऐसा मंदिर है जहां पर सिर्फ हिंदू धर्म के लोगों को ही परमिशन होती है उन लोगों के ही विवाह होते हैं अगर यहां पर सीमा हैदर आई थी और सचिन के साथ शादी करने आई थी तो यह देखना होगा कि क्या उन्होंने अपना नाम बदला था क्योंकि सीमा हैदर मुस्लिम समूदाय से है और यहाँ पर मुस्लिम समुदाई के एंट्री नहीं होती और यहाँ जाता है कि यह हिंदू देवताओं का मंदिर है और यहाँ पर जो शादी होगी वो उसी रितिरी वास से होगी जो यहाँ पर हिंदू धर्म में और यहाँ पर खास और से लिखा भी गया है आप यहाँ पर शादी करी थी और 10 मार्च के दौरान 10 मार्च से 17 मार्च तक वो यहां पर रहे थे और उस दौरान उन्होंने एक होटल लिया था उस होटल के बाद उन्होंने इसी जगा पर शादी करने का दावा किया है। जारी किया जिसमें सीमा हैदर से पूशताच के बाद उनके बारे में पूरी जानकारी साजा की गई है। पाकिस्तानी महिला सीमा हैदर से यूपी एटियस कई दिनों से कड़ी पूशताच कर रही है। सीमा हैदर और सचीन से यूपी एटियस ने अलग-अलग और फिर एक साथ में बैठा कर भी पूशताच की लेकिन अभी तक एटियस के हाथ ऐसी कोई जानकारी नहीं लगी है जिससे सीमा पर जासूस होने का शक गहराए। सुत्रों के मताबिक यूपी एटियस ने सीमा हैदर को एक पाकिस्तानी जासूस मानकर ही बेचीदे सवाल किये। सीमा हैदर के बयान में कहीं भी कोई भी तब्तीली नहीं है। हर बार ऐसा सदा हुआ और एक जैसा जवाब कोई तभी दे सकता है जब या तो उसे जूट बोलने की बहतरी ट्रेनिंग मिली हो या फिर वो सच बोल रहा हो क्योंकि सच में शिपाने के लिए जूटी कहानी बनाने के लिए कुछ नहीं होता न्यूज़टीम को दिये इंटर्व्यू में सीमा ने कहा था कि उसे नॉड़ा पुलिस ने कहा था कि अगर वो जूट बोलेगी और पकड़ी जाएगी तो उसकी परिशानी बढ़ जाएगी इसलिए सीमा ने पुलिस को सब कोच सच सच बताने का तावा किया सीमा हैदर से पूछताश के बाद यूपी एटियस ने एक प्रेस नोटिस चारी किया जिसमें दस पॉइंट में सीमा हैदर के बारे में पूरी जानकारी दी गई है इस प्रेस नोट में कहा गया है कि सीमा हैदर पाकिस्तान में अपना घर बेश कर सचिन के पास नौइडा आई थी चार जुलाई 2023 को नौइडा पुलिस ने सीमा हैदर को 14 विदेशी अधिनियम और अपराधिक साजिश के तहट गिरफतार किया था 2020 में ऑनलाइन गेम पपजी के जरिये से सीमा सचिन मीर्ना के संपर्क में आई थी दोस्ती बढ़ने पर दोनों वाटसेप पर बात करने लगे इनकी बातची जब प्यार में बदल गई तब दोनों ने नेपाल में मिलने का फैसला किया 10 मार्च 2023 को सीमा हैदर पहली बार करांची से नेपाल आई थी इधर सचिन मीर्ना भी 10 मार्च को नेपाल पहुँच गया जहां दोनों 10 मार्च से 17 मार्च तक काट मांडू के नियू विनायक होटल में कमरा लेकर साथ रहे 17 मार्च को सीमा पाकिस्तान चली गई और सचिन भारत लोटाया इसके बास सीमा ने हमेशा के लिए भारत आने का फैसला लिया और अपने चार बच्चों के साथ 11 माई को पाकिस्तान के करांची से दुबई होते हुए 15 दिन के टोरिस्ट वीजा पर नेपाल पहुँची जहां से वो बस के जरिये 13 माई को भारत आ गई जानकारी मिलने पर रबू पुरा पूलिस ने सचिन मीना सीमा गुलाम हैदर सचिन के पिता नेतरपाल को घरफतार कर जेल भेज दिया तीनों आरोपी फिलहाल जमानत पर बाहर है सीमा हैदर का पती 2019 से साउधी अरब में नौकरी कर रहा है सीमा का पती घरफती के लिए हर महीने 70-80,000 रुपे साउधी से भेजता था घरफती के बाद हर महीने 20-25,000 रुपे सीमा बचाती थी